गुद मॉरिंग स्टुडेंट्स इस पहले वाली क्लस में पुल्ली टेक्सेबल परकुजिट्स इन केसव व्लिंटền इसके अंदर मेंले पने पॉर पोइंट्स इसके अन्दर शुपर, वाजमें, गार्डनर, फैसिलिटी, GASE, Water & Electric फैसिलिटी, एजुकेशन फेसिलेटी और मोटरगार फेसिलेटी यह पॉइंट वड़ा अपन ने डिसकस किये थे आल अपन जो इसके अंदर फुली एगजेंटट परकुजेट्स इन केस ऑल इंप्लै यानि यह फो इंप्लोई नॉर бер या स्पेसिफटिक इंप्लोई या दोनुए कप एनदर यह परकुजेट्स हैं यह फुली एगजेंट असे निatinर निकालता है इन परकुजेट्स को इन क्या यह fully excited मानेगे इसके अंदर एस पर सके पहला पैला point है एक इसमें फस्क्त परफ्यूजेट चाहро हो दोप्विचिन प्रफ्शाइड इंडिया और बोर्मेंट इंपलोुईज यह तिकोई G Gucci इंपलोी ज तो और वो बड़ा किसी परपस के लिए किसी प्रोजेक्ट के लिए आउटसाइट इंडिया गया हुए या आउटसाइट इंडिया वो किसी प्रपस के लिए पॉइंट किया हुए तो उस कंडिशन के अंदर यदि उसको आउटसाइट इंडिया कोई भी परक्यूजिट्स अगर वो एक्जम्टेट नी होंगे फुली टेक्सेबल होगे ठीक है तो यह जानवे रखना यदि किसी भी गोवर्वेंट इंप्लोईज को आउटसाइड इंडिया यदि कोई परक्यूजिट्स दिया दाता है तो वह परक्यूजिट्स है वह फुली एक्जम्टेट है सेकिंड पॉइंट इसके अंदर रिफ्रेसर कोर्स और टेनिग फैसिलेटी यदू से रिफ्रेसर कोर्सिच या टाइंटिक ये इंप्लोएर प्रोवाइड करे भाता है अपने इंपलोई को उस कंडिशन के अंदर यह फुली एक्जेंटेट पर क्यूजित समाने जाएएंगे या इस परकार की फैसिलेटी है यदी इंपलोएर अपने एक्जेंटेटे लिए पोई करे तो इसके अंदर गुवयर्मेंट औ तो यह फेसिलेटी है, वो fully exempted परकिविद्ट के अंदर आएगी, ठीक है, नेक्स्ट इसके अंदर third point अपना, telephone and mobile facility, यदि employer अपने employee को telephone या mobile से related facility देटा है, इससे पहले बड़ा allowances के अदर अपना एक allowance आया था, telephone allowance वो fully taxable allowance का part है, लेकिन यदि यदि ये telephone या mobile की facility, यदि employer अपने employee को provide करवा रहा है, तो ये facility क्या होगी, fully exempted माने जाएगी, यानि ये facility है, ये taxable salary के अंदर उसको सामिन नहीं किया जाएगा, ठीक है, नॉर्मली बड़ा इसके ज़्यादा deeply provision नहीं है, इसके तो basic नाम है, और उसके according, इसका थोड़ा सा nature के according अपने को ज्यान है, कि क्यों सेल करते समय, अगर इस परकार ये आपको परकेजिश दिखाई दे, इस परकार ये facility आपको कही नजर आए, तो ये facility fully exempted है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, नेक्स्ट पॉइंट है, इसके अंदर, newspaper and magazine facility वड़ा है, ये भी AJ refresher जैसा ही वड़ा, कि अपने आपको अपडेट रखने के लिए, या उस business related, detail के लिए, या उसकी जानकरी के लिए, ये इस परकार की newspaper या magazine, कि facility है, employer अपने employee को provide कर रहा है, तो ये facility वड़ा fully exempt होती है, क्योंकि इसके अंदर वड़ा, उसको update रखने से related facility है, second, third, अगौर्थ जो point आ रहा है, उसक अगर अगर अपन देखे हैं, तो वो इसके employee वो update रहेगा अपने आप में, उस condition के अंदर इसका जो benefit है, वो employer को मिलेगा, और employer को भी लेगा कोई सिदा सवाज का, कि वो business related facility है, इसलिए इन facility को अपने क्या करते हैं, बड़ा, exempted करते हैं, next point is के अंदर, फिप्त नम्र management insurance policy, medical insurance policy and key man insurance policy, यदि employer अपने employees के लिए, कोई group accidental insurance policy लेता है, या medical insurance policy लेता है, ये बड़ा देखो एक policy हो रहाई, कि key man insurance policy लेता है, और इसका दो premium का amount है, वो यदि employer पे कर रहा है, employer चुका रहा है, तो ये facility बड़ा fully exempted है, इससे पहले भी अपनी दो insurance policy आई थी, वो facility बड़ा अपनी fully taxable थी, in case of all employees, फुली taxable परक्यूजिट से उसके अंदर लिया था अपने, जिसके अंदर था अपना insurance premium, यानि LIC premium of employees, और annuity plan of employees, उसका premium यदि employer पे करता है, employer चुकाता है, इस situation के अंदर अपनी जो facility थी, वो किया थी बड़ा fully taxable थी, यान इसका तो amount of fully taxable होगा, जितना भी premium, employer ने अपने employee की insurance policy के लिए pay किया है, लेकिन आद अपना तो policy वो ध्यान डगना इसके अंदर लेकिए, तीन प्रकार की policies लिया, अपने group accident insurance policy, medical insurance policy, की man insurance policy, यादि इस प्रकार की policy यादि employee ले रहा है, तो इसका benefit वड़ा employer के लिए होता है क्योंकि group accidental insurance policy का mean आप जानती हो कि इसका mean यह ही है कि यदि माल लीजिए working place के उपर, factory के अंदर, company के अंदर, यदि किसी परकार का, किसी employee के साथ accident हो जाता है, उस condition के अंदर, उसका तो compensation की तो amount है, वो insurance company से अपने को बिलेगा, तो इसलिए business का allowed expenses होता है, और ये policy की तो amount है वो fully exempted perquisites में आती है, यान employee को इसके उपर tax नहीं देना पड़ता है, क्योंकि इसका benefit है, वो employer का benefit है, ऐसे medical insurance premium है, यदि medical से related कुछ करवा रख है, तो उसका premium आदी employer पे कर रहे है, तो वो facility विड़ा fully exempted है, next is के अंदर, key main insurance policy, key main insurance policy का मतलब वो तक बड़ा कि, कोई भी, न संस्ता के अंदर, की person है, की person का मतलब है, कोई भैत वो पुण वेक्त्री, यनि किसी कंपनी के अंदर किसी वेक्ति, या किसी, हैना, officer को यह देखा जाता है, कि वो उस company के लिए, एक important वेक्ति है, एक important place रखता है, जिसका importance है, वो company के लिए ज़रूरी है, तो company क्या करती है, उसके लिए एक policy करवाती है जिसका नाम होता है key man insurance policy key man insurance policy अगर करवा रखी है तो उस condition के अंदर इसका premium यदि employer पे करता है तो ये भी fully exempted है लेकिन इसके अंदर key man insurance policy है उसके अंदर अपना एक provision है यदि maturity के उपर यानि जब ये policy का time period बड़ा वो mature हो जाएगा जैसे 15 साल या 20 साल के लिए जितने time के लिए अपने policy करवा रखी है जब इसके maturity period आ जाएगा यानि time period इसका पूरा हो जाएगा तो उस condition के अंदर जो insurance company है वो हमें इसकी policy के amount पे करेंगा तो उस इस्तिति के अंदर यदि इसमें किसी employee ने भी contribution किया है तो employee का तो contribution है वो तो income from salary के अंदर taxable होगा और यदि इसके अंदर employer का contribution है तो वो income from business and profession के अंदर employee का contribution है वो taxable होगा ठीक है तो इसके अंदर employee और employer दोनों का contribution है वो taxable होगा लेकिन यह उसका premium pay की अज़र है employer उसका premium pay करता है तो उस condition के अंदर यह fully exempted है ठीक है तो basically बड़ा इसके जो 5 points है 5 points अपने दीए यह fully exempted perquisites के part है यह perquisites है यह fully exempted होंगे बाकी और दो taxable perquisites उसके कुछ condition थी उस condition के basis पर है तो वो perquisites भी अपने exempted perquisites के अंदर आएंगे इसके बड़ा अपने यह जितने भी points अपने लिए इसके बाद में इसकी जो gross taxable income है सेलरी हैं से वो calculate हो जाएगी इसके अंदर यानि जितने भी अपने आज तक point लिए उसके बाद इस बड़ा gross taxable salary आज़ती है यानि gross income from salary आज़ती है उसके बाद में उसके taxable salary निकालते समय है उसमें से अपने को deduction देना होता है जिसको मैं बोलते है deduction from gross income यानि gross income from salary में से जो deduction है वो under section 16 यानि section 16 के according उसको deduction देना होता है यह तीन section आपके पहला दिसमें standard deduction second इसके अंदर entertainment tax उसका deduction है entertainment tax का allowance नहीं है entertainment allowance का deduction है एक employment tax या professional tax यदि pay के अज़ता है employer के द्वारा हो या employee के द्वारा हो उसका एक deduction है तो यह अपने बड़ा deduction देने के बाद में gross income from salary है वो calculate हो जाएगी तो इसके दो अपने प्रोविजन से बड़ा इसके अंदर जो basically gross income is related वो तो यह प्रोविजन अब बाकी कुछ सोटे मोटे पॉइंट है वड़ा हो अपने जो क्योंसर करेंगे उनके अंदर आएंगे उसको अपने वापने एक्सपलेंट करेंगे अब इसमें अपने को कौन कौन से deduction दे रहेंगे वो अपने इसमें discuss करेंगे ठीक है इसके अंदर एक उनिफोर से डिदक्शन यह तैनि एक शेव्ण उनिफोर्म रेट सेटेंट आया इंप्लोई और वो किसी भी कटेगरी का हो इसके अंदर बड़ा जो अपना डेडक्षन है उसका अमाउंट अपन कैसे केल्कुलेट करेंगे इसके अंदर अपने को दो इसके अंदर बात देखना है इसके अंदर पहली कंडिशन तो यह देखने है कि ग्रोस इंकम फ्रॉं में यानि जो employee की वड़ा वो salary से gross income कितनी हो रही है वो plus इसके अंदर अपने को देखना है कि maximum amount is 50,000 यानि पचाज जरुकर उन दोनों में से whichever is less will be amount of deduction यानि उसकी gross salary वड़ा अगर income from salary है वो यानि माल दीजित 40,000 आ रहे और तो deduction का amount 50,000 है whichever is less यानि 40,000 less है तो 40,000 है इसमें amount of deduction हो जाएगा तो taxable income from salary वो निल हो जाएगा यानि दो लाग रुपई यानि gross income from salary है माल दीजिये तो gross income from salary 2 lakh rupees और इसके तर बड़ा maximum amount 50,000 whichever is less का मतलब 50,000 less है 50,000 amount of deduction हो जाएगा और taxable income from salary कितनी हो जाएगे को अनि 50,000 यानि 1,50,000 पर अपनी income from salary होगे ठीक है तो यह बड़ा simple सा deduction है अपना कि इसके अंदर दोई चीज़ एक नहीं है gross income from salary और maximum amount कितना लेने अपने को rupees 50,000 दोनों में से जो भी कम है whichever is less will be amount of deduction होगी इसके अंदर यह अपने को देखना है second deduction है इसके अंदर entertainment allowance का है entertainment जो allowance है उसका deduction कैसे calculate करेंगे वड़ा वो देखते है अपर entertainment allowance के deduction के अंदर अंदर section 16,2, subsection 2 इसके इसमें यह ध्यान में रखना है कि यह deduction जो दिया दता है entertainment allowance का वो only for government employees है यानि government employees के लिए यह allowance है वो उसका deduction मिलेगा बाकी यानि non-government, semi-government employees है उनको यह deduction नहीं दिया दरिगा इसका बड़ा amount of deduction calculate करने के लिए अपने को तीन पॉइंट है वो discuss करने है पहला actual amount of allowance यानि जो actual entertainment allowance है उसकी जो amount है बोलेनी है शेकिन इसके अंदर वन फिप तो बेसिक पे यानि जो आपका अपने को 5000 इसको बड़ा कंपेर करेंगे तीनों में सी जो भी कम है वो amount of deduction हो जाएगा यह deduction only for government employees है उनको ही दिया जाते है यादि वो non government private employees है उनको यह allowance का deduction नहीं मिलेगा इसके अंदर यह बड़ा second deduction है third अपन लेते हैं इसके अंदर जो अपना है employment tax और professional tax इंप्लोईमेंट और professional tax section 63 इसके भी दो पार्ट से इसके अंदर फर्स अपने लिया है एक पोइंट लिया इसके अंदर इसके अंदर paid by employee यदि employment या professional tax का amount है या tax है वो employee के दोड़ा paid की अदर उस condition के अंदर जितना भी उसने tax का payment किया है उतने amount को अपन उसकी gross income from salary में से deduct कर देंगे और उसका अपन deduction देंगे ठीक है यदि यह amount employee पे करता है तो उसकी full amount of tax deducted from gross income from salary यानि उसकी gross income from salary में से उसका full amount of tax deduction अपन देगे इस paid by employer यदि उसका tax का payment भी employer कर रहा है तो इसकी बड़ा तो condition हो थोड़ी change हो जाएगी फर्स्ट तो अपन क्या करेंगे उसकी gross income from salary निकाल के समूज को included करेंगे यानि उसमें सामिल करेंगे जो इतना भी उसने tax का payment किया है देर आफटर उसका tax का payment किया है उसका deduction देंगे अपन gross income from salary तो यदि employee pay करता है तो उसका deduction देना है और यदि employer pay करता है तो पहले तो अपन क्या करेंगे इसको बड़ा gross income from salary में सामिल करना है इंक्लूड करना है और उसके बाद इसका deduction करना है पहले उसको एड करना है यह जही ग्रोस income माने जाएगे क्योंकि obligation or liabilities of employee paid by employer यानि उसने उसका tax का payment कर दिया जिसको paid करने की तो liabilities है वो किसकी थी employee की थी उस condition के अंदर पहले तो उसको gross income में सामिल करेंगे और उसके बाद में जब उसका taxable salary निकाल लेंगे या taxable income from salary निकाल लेंगे उसका अपन deduction देंगे फिर एक चीज़ मेंसा दान रखना पड़ा है इसके अंदर देखो मैंने लिखा है allowed only paid basis यदि tax का payment किया है तब ही deduction मिलेगा यदि tax का payment नहीं किया है तो कोई deduction नहीं मिलेगा कियो से नहीं लिखा होता है कि amount 2000 payable for employment tax but paid only rupees 1000 यानि 2000 payable थी लेकि पेड एक हजारी की तो एक हजार करी deduction अपने को देना है यदि उसने 2000 payment कर दिया तो 2000 का deduction देंगे एक और बात ध्यान में रखनी है कि maximum amount of employment और professional tax है वो 25 hundred per year है वड़ा इसके अंदर 25 रुपए एक साल तक अपन maximum allowed कर सकते हैं तो यह बाद भी आपको इसके अंदर ध्यान रखनी है तो यह अपना employment और professional tax है यह वड़ा तीन deduction थे उसके बाद में आपकी जो taxable income from salary है वो अपन calculate हो जाएगी यानि उसके बाद में अपने जितने भी जो practical problems है questions है वो अपने इसके solve कर सकते हैं अराम से इन provisions को ध्यान में रखते हुए इन provisions को पढ़ते हुए इन provisions को याद करते हुए यह बड़ा अपने जो provisions है income from salary के यह अपने जो important जो part इसका वो अपने आज discuss की है next इस अरे आका अरे सकते हैं वारे जस च schneived है का इसकाल थाम सबस्थे कहाँ